किसी भी ब्रांड की कार हो और कोई साभी मॉडल हो और उस कार में नॉर्मल मुजिक सिस्टम है उसके जगे प्राइन इंच का एंडराइट सिष्टम लगा के आप अपनी कार का चार चांद लगा सकते हैं तो सबसे पहले मैं आपको अन्बॉक्स करके दिखाता हूं यह हमने स्लिप काट से मैं गाना के वज़े है कि मैंने ऑफ-लाइन मार्केट में कफी ट्राइक करने के बाद यहाँ से पर्चिज गया था इनकी चछपाध में कर लेता हूं सबसे पहले अंबोक्स करने के बाद क्या क्या हमें साथ में हमें मिला यहां पे देख सकते हैं कुछबल्स लिखावा जो की ब्रान का बैजिंग है बैक साइड में आप देख सकते हैं हर इनके लिए कैसिंग की जरूरत पड़ती है इसको हम फ्रेम भी बोलते तो इस फ्रेम के साथ आपको कपलर मिलता है यह काफी अच्छा है जिनके वज़े से आप किसी भी वायर को कटिंग नहीं करना पड़ेगा आप कपलर टू कप्टर लगा सकते हैं बीना कटिंग किये यहां पर फ्रेम का लूग देख सकते हैं अच्छी फ्रेम की क्वालिटी की बात करो तो जो भी ब्रांट बनाती है फ्रेम को थोड़ा सा इंप्रूव करना चाहिए क्वालिटी तो सबसे पहले मैं इस एंडॉइड सिस्टम को इस फ्रेम में लगा के फिट करके देखता हू हमारा functioning कैसा आ रहा है या फिट हो रहा या नहीं का तर्णोर ले में डिस्पेल फिट करने के बाद यहां पे चार पूंट आता है यहाँ पे nut को टाइट कर लेना चारू प्वैंट पे पुराना music system को हमने निकाल लिया वीडियो में शुट नहीं कर पाया था इनके लिए सब्सक्राइब आप वीडियो देख कीस आप निकाल सकते हैं एक बारिबारे से कपलर को ह seperti लग хотите क्योंकि दूसरा प्लर जो है दूहरे प्व 했습니다 कोर्णहें लगालेना CHAN उसके बाद यहां पे USB आप पोर्ट के लिए यहां पे दिया गिया है प्वेंट तो इसको भी लगा लेना है हमने दो साथ में दो USB पोर्ट आया था लेकिन हमने एक ही USB पोर्ट लगाया है फैनली हमारा डिस्पले फिट हो गया है बस जो लॉक है बस हलके से धक्का देना है और यह ऑटोमेटिक फिट हो जाएगा फिट होने के बाद यहां पर लूग देख सकते हैं काफी जबलदस्त लूगा और काफी स्मूध चलाने में जो है काफी स्मूध है मतलब जो 20-22 हजार का जो म्यूजिक सिस्टम यूज करते हैं उनका केमपेएर यह कर सकता है काफी अच्छा रिस्पांस में इस एंड्रॉइड म्यूजिक सिस्टम के साथ कितने सारे फीचर्स हैं यहां पर देख सकते हैं एफेम हो या फिर रिवर्स कैमरा सपोर्ट हो कि रियाटिव स्क्रीन हो घ्पीयेएई फो बुलूटूट और सबसे बेश्ट फीचर्स यहां पर देख सकते screen mirroring इसमें Android और IOS एपर दोनों connect करके screen mirror कर सकते साथ ही split screen भी कर सकते हैं मतलब multi-task कर सकते हैं high quality IPS display यूज किया गाली जो की display में सो होगा रिसीप भी कर सकते हैं disconnect भी कर सकते हैं एक ज़लक display की और तो यहां पर हमने वीडियो प्ले करके दिखाया है तो काफ़ी अच्छा और काफ़ी अच्छी quality हाँ देखने को मिल रहा है क्योंकि यहां पर वीडियो प्लेयर से भी चला के दिखाया और यूट्यूब से भी दिखाया काफ़ी अच्छा response और बाकी मैंने camera install नहीं करा हैं मैं बाद में करा लूँगा तो display लगने के बाद आपकी car की जो interior है काफी खुबसूरत हो जाता और मेहीं की car लगने लगती तो मैंने market में try किया display का तो हर जगे लगभग 10-12,000 रुपे लग रहा था normal brand का तो हमने flip card में search करने के बाद ये product मिला जो की 2 साल की warranty भी देती इस android की ram rom की बात करो तो 2GB और 32GB है इस product की offer की बात करो तो यह यहाँ पे देख सकते है 49992 रुपे में purchase गया था साथी frame का 6992 रुपे लगा था मतलब 5700 रुपे में complete display फिटिंग आ गई तो यहाँ पे लगवग 4-5000 रुपे का market के price से हमें बच्चा है साथी अच्छे quality का हमें music system भी मिलिया इस वीडियो से related कोई भी inquiry करना है तो आप comment section में comment कर सकते है reply दूँगा वीडियो अच्छी है और informative लगी हो तो इस वीडियो को like और sale जरूर करें और हमारे चैनल में जो नए है हमारे चैनल को subscribe करके जाए thank you for